हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब उमीद करता हूँ सब अच्छे होंगे फ्रेंड आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे फोन पे के बारे में जी हां फ्रेंड हम बात करेंगे फोन पे का QR कोड कहा होता है और हम उसको सेर कैसे कर सकते हैं और डाउनलोड कैसे कर सकते हैं जो हम अपनी गैलरी में उसको सेब करके रख सकें तो फ्रेंड आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को कर लो सब्सक्राइब और वैल आइकन को ओन करके रखो क्योंकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफेकेसन आपको सबसे पहले मिले तो फ्रेंड चलते हैं ओड करते हैं वीडियो को स्टार्डिंग फोन पे का क्यो आर कोड कहा होता है और हम उसको कैसे डाउनलोड करें तो फ्रेंड सबसे पहले हमें क्या करना है हमें जो हमारा फोन में जो फोन पे का एप होता है हम उसको ओके कर लेंगे जी हां friend, phone पे को ओपन करने के बाद में friend, आपको कुछ interface एंसा नजर आएगा तो दोस्तों हमें क्या करना है हम इस side में जो icon चमक रहा है इस time मेरा photo लगा हुआ है हम उस पर click कर देंगे click कर देने के बाद में friend, यहां पर आपको दिखाई दे रहा है my qr code तो हम इसको ok कर देंगे ok करते ही friend आपको phone पे का qr code सामने नजर आएगा जी हाँ दोस्तो यही है phone पे का qr code अब दोस्तो हम इसको किसी को share कैसे करते हैं share करने के लिए friend नीचे side में लिखा हुआ है share तो हम इस पे click कर देंगे share पर click कर देने के बाद में ऐसा interface नजर आएगा आप किसी भी apps में इसको share कर सकते हैं जैसे कि हम WhatsApp पे हम किसी friend को करना चाहें तो WhatsApp पे हम कर सकते हैं अब friend हम download कैसे करेंगे इसको तो download करने के लिए friend यहाँ पिस side में आपको लिखा दिखाई दे रहा है download तो हम इस पे click कर देंगे click करते ही friend यह हो जाएगा download और आप इसको देखेंगे अपनी gallery में तो हम इस पे वाइब जो लिखा दिखाई दे रहा है इसको हम OK कर देंगे OK करने के बाद में अपनी gallery open करेंगे और यह आप देख सकते हैं यह है हमारे फोन पे का QR कोड जो कि हमारी गैलरी में सेव हो गया है यह हम कभी भी किसी को भी सेयर कर सकते हैं और किसी से भी amount माँआ सकते हैं तो फ्रेंड कैसी लगी आपको यह वीडियो कमेंट में जरूर बताएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को सेयर करें लाइक करें